तमाम सम्मानित दर्शकों का एक बार फिर से स्वागत और अभिनंदन हमारे आज के कार्यक्रम में। मैं आपके साथ देवभूमि ऋषिकेश उत्तराखंड से आचार्य आशीष। आप भी नीचे कमेंट बॉक्स में अपना नाम या अपने शहर का नाम लिखकर हमारे आज के कार्यक्रम का एक खास हिस्सा बन सकते हैं। बंधुओं, तो आज हम चर्चा करेंगे कि कौन-कौन से पदार्थों से हम भगवान देवाधिदेव महादेव का Rudrabhishek कर सकते हैं। ठीक है, देखिए अभिषेक जब भी हम लोग करें, एक चीजों का और भी यहाँ पर कुछ ध्यान रखने वाली बातें हैं। देखिए शिव महापुराण में लिखा हुआ कि बिना भस्म त्रिपुंडेन बिना रुद्राक्षमालया पूजितो यूपी महादेव नाविविष्ट फलदायकः। जब भी भगवान शिव का Rudrabhishek हम लोग करते हैं तो तिलक के बिना तो देखो कोई काम होना ही नहीं चाहिए, लेकिन अगर महादेव के अभिषेक में अगर त्रिपुंड धारण किया जाए तो बहुत अच्छा है, और रुद्राक्ष भी धारण किया जा, जाना चाहिए। ये यहाँ पर स्पष्ट जो है आदेश किया गया है। तो इस प्रकार से हम लोग इन चीजों का ध्यान रखें। आसन के बिना पूजा पाठ नहीं होना चाहिए, इन चीजों को भी ध्यान में रखना चाहिए। और अब अभिषेक किन किन पदार्थों से हम लोग कर सकते हैं, थोड़ा उसको भी समझ लेते हैं। देखिए अभिषेक में सबसे जो अधिक मात्रा में हम लोग Rudrabhishek जो करते हैं, उसमें आपने अक्सर देखा होगा कि दूध या जल से हम लोग अभिषेक करते हैं। देखिए दुग्ध और गंगा जल या फिर जल मिला करके ये हम अलग-अलग भी अभिषेक कर सकते हैं, लेकिन जब हम Rudrabhishek केवल दूध से करें तो ये थोड़ा यहाँ पर स्पेशल फलदायक बताया गया है। इस ये खासकर दुग्ध का जो अभिषेक है ये सुख शांति और समृद्धि के लिए किया जाता है, यानी परिवार में सुख शांति बनी रहे, गृह क्लेश है उससे बाधा जो समस्याएं हैं उत्पन्न हो रही हैं उनसे मुक्ति के लिए। क्या आपने देखा होगा आपके कार्यक्षेत्र ऑफिस में है, कहीं तनाव बना रहता है, तो उन सब चीजों से मुक्ति के लिए यहाँ पर जो है गौ दुग्ध से अभिषेक होना चाहिए, गाय के दूध से, ठीक है ना। और गौ दुग्ध नहीं है तो फिर हमारे पास जो भी दुग्ध उपलब्ध हो पा रहा है आप उससे करें, लेकिन यह उसका फल बताया गया और गौ दुग्ध की विशेष महिमा है, इसलिए उससे अभिषेक होना चाहिए। दूसरा आपने देखा होगा कि दूध के साथ साथ में दही का अभिषेक भी होता है। दही हम पंचामृत में भी मिला लेते हैं, ठीक है ना। तो दही का जो विशेषकर अभिषेक होता है संतति के लिए, संतान सुख के लिए, और शत्रु भी जो है इससे अनुकूल होते हैं। अगर शत्रुओं का ज्यादा प्रकोप आप पर है तो आप जो है दही से अभिषेक कर सकते हैं। गंगा जल की मैं सर्वथा अलग से बात कर रहा था, तो गंगा जल देखिए एक तो मानसिक शांति के, अगर कोई बहुत ज्यादा मानसिक व्यथा है, कुंडली में विष दोष है, मानसिक अशांति रहती है, राहु चंद्रमा के साथ राहु की युति है या फिर केतु के साथ चंद्रमा की युति है, ऐसी स्थिति में मन बड़ा शांत रहता है। अष्टम चंद्रमा है, ऐसे में व्यक्ति को शिव प्रसन्नता के लिए और मानसिक शांति के लिए व्यक्ति को गंगा जल से अभिषेक करना चाहिए। मोक्ष प्राप्ति के लिए भी गंगा जल से अभिषेक किया जाता है। देखिए पंचामृत का एक और अंग है एक और पदार्थ है जो हम उसमें मिलाते हैं, वो शहद है। देखिए, शहद रोग मुक्ति के लिए और कांति वर्धन के लिए खासकर जो है तो शहद का अभिषेक श्रेष्ठ माना गया। जो चेहरे की एक अलग चमक होनी चाहिए, कांति होनी चाहिए, वो प्राप्ति के लिए जो है शहद में जल मिलाकर या गंगा जल मिलाकर आप अभिषेक कर सकते हैं। खाली शहद का भी कर सकते हैं, बहुत अच्छा। और रोग मुक्ति के लिए स्पेशल गिलोय का भी जो है प्रयोग होता है। गिलोय का रस का अभिषेक भी रोग मुक्ति के लिए, यदि किसी प्रकार से कोई रोग लंबे समय से जो है परेशान कर रहा है तो रोग मुक्ति के लिए गिलोय से भी कर सकते हैं। एक और चीज जो हम पंचामृत में प्रयोग करते हैं, घी। घी आपकी कांति को तो बढ़ाता ही है, साथ में आयुष्य को भी बढ़ाता है, आपकी उम्र लंबी करता है, ठीक है ना, वंश की वृद्धि करता है, संतति का लाभ दिलाता है, संतति वर्धन करता है, साथ में संपत्ति का वर्धन भी करता है। और आप अपने जीवन काल में तरक्की चाहते हैं, आप जिस भी फील्ड में काम कर रहे हैं, आप अपनी तरक्की अगर चाहते हैं, प्रमोशन चाहते हैं, आप अपने व्यापार में, बिजनेस में, नौकरी में आगे जहां बढ़ने की बात आती है, तरक्की की जहां तक बात आती है, तो उसमें घी का अभिषेक करना चाहिए। शर्त यहाँ पे भी घी का है कि यदि गौ घृत हो तो वह सर्वश्रेष्ठ है। अब बात आती है गन्ने के रस से, आपने देखा होगा खूब अभिषेक होता है। गन्ने का रस जब अभिषेक में हम लोग प्रयोग करते हैं तो वो खासकर महालक्ष्मी की प्रसन्नता के लिए किया जाता है, धन वृद्धि के लिए किया जाता है, आपके जीवन में समृद्धि कैसे बढ़े उसके लिए जो है गन्ने का रस का प्रयोग करते हैं अभिषेक। आपके जीवन में ऐश्वर्य, जो भी किसी प्रकार की भोग वस्तुएं हैं उसके वर्धन के लिए जो है यहाँ पर ऐश्वर्य वृद्धि, ऐश्वर्य वृद्धि के लिए गन्ने का रस प्रयोग में लिया जाता है। अगर शत्रु बहुत ज्यादा है, हम चाहते हैं कि शत्रु परास्त हो जाए, शत्रु खत्म हो जाए, तो फिर तेल का अभिषेक बताया गया उसको, ऐसे में तेल का अभिषेक कर सकते हैं। तो बंधुओं, ये अलग-अलग पदार्थ से भगवान शिव के अभिषेक का फल था। आप सावन में घर बैठे इन पदार्थों का अभिषेक कर सकते हैं और इसका लाभ ले सकते हैं।